कॉंग्रेस सरकास सत्ता में आते ही पंजाब का खजाना खाली होने की बात करती आ रही है पंजाब में चाहे किसी की भी सरकार आ जाए मंत्री साहिब हमेशा ही खजाना खाली होने की बात करते हैं आज सांसर रवनी सिंग बिटो ने लुध्याना शहर के विकास के लिए सेंटर गॉर्मेंट से पांच हजार करोड की धन राशी की मांग की है ते क्रीवन पंजहियार करोड रपे दी लोड़ा, तांज आके साड़े दr यू यजले ठीक होणगे, ते मेगवाल साबनू मेरा सनच और पंजाबियाना पे आरा, तो सिर्फ सान्नू आके उर देखन दी बजाये, उत्ते बेक पैसे देन तो जड़ाव मोड़ देया सानु पैसे चाहिए देया तेसी कम ग्राउन ते तहीं कर सकोंगे अब आप भी सुनिया उनके खाली पड़े खजाने पर विरोधी पार्टी अकाली दलके ने तक गुर्मीश सिंग कुलार ने क्या कहा देखो सरकारां को ले सरकारां दा क हैना कि साड़े कोले पैसा नी है गा मैस घाल दीनक सेहां सेहमत नी हैगा सरकारां ता मैं एक पैसा हूं दिया ने सरकार को ले बहुत बढ़िया बजट दिया जडियां जडियां प्रविजन्ज हुं दियां ने चलो CGST तो पार सरकार देनाल सबन देता पर लेकर जिड़ा SGST याँ सरकार को ले जंदा बाद सारा पैसा और सरकार दाता एवी एसूल है कि अगर असी बी तरीक तो एकी तरीक कर देता सानू पनल्टी देनाल पैसे जमा क्रोने पहन देया सरकार को ले बहुत पैसा है गल देनाल असी सहमत नहीं है यह ता किते ना किते सरकार दी असी गल करिये कि सरकार दे उते डाउट हो रहे है क्यों नहीं पैसा दे रही सरकार